बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लास्ट टाइम हमने मेमोरी स्टार्ट किया था सो आगे आज हम जो है फर्दर कंटिन्यू करते हैं और आज हमारा जो अब नेक्स्ट उसका पार्ट है वो है टाइप्स ऑफ मेमोरी। टाइप्स की बात करें तो यहाँ जो है बेसिकली तीन टाइप्स होती हैं। Short term memory, oh sorry हाँ sensory memory and long term memory, ये तीन इसकी टाइप्स होती हैं। उसके अलावा लॉन्ग टर्म मेमोरी के आगे दो टाइप्स होती हैं, एक्सप्लिसिट और इम्प्लिसिट मेमोरी। एक्सप्लिसिट को हम अनकॉन्शियस सॉरी कॉन्शियस कहते हैं, इम्प्लिसिट को हम अनकॉन्शियस मेमोरी कहते हैं। ये जो अनकॉन्शियस मेमोरी होती है ये प्रोसीजर मेमोरी, मतलब इसमें हमारे जो हैं स्किल्स और सारे टास्क वगैरह आ जाते हैं, जबकि डिक्लेरेटिव मेमोरी इसमें फैक्ट्स और इवेंट्स वगैरह आ जाते हैं। इसके आगे फिर तो दो टाइप्स हैं, episodic and semantic memory. Episodic में सारे इवेंट और एक्सपीरियंस आ गए और सिमेंटिक में फैक्ट्स और कॉन्सेप्ट्स आ गए। उसके अलावा ये मैंने साइट पे ऐसे भी टाइप्स लिखे हैं, आप चाहें तो उसका स्क्रीनशॉट लेके खुद भी लिख सकते हैं। Type sensory, long, short term, long term memory, rehearsal memory, one by one इन सबको देख लेते हैं। सबसे पहले सेंसरी मेमोरी। सेंसरी मेमोरी जो होती है ये इसमें सेंसरी इवेंट स्टोर होते हैं, जैसे कि साइट हो गया, साउंड हो गई, टेस्ट हो गई, और इसकी फर्दर प्रोसेसिंग या इंटरप्रिटेशन करने की ज़रूरत नहीं होती। हम कोई भी चीज़ जिसको हम ब्रीफ इमेजिंग देखते हैं वो पर्टिकुलर मोमेंट के लिए होती है और वो जो है शॉर्ट ब्रीफ सी मेमोरी जिसको आप कहते हैं वो बन जाती है। मोस्ट ब्रीफ होती है, कोई फर्दर प्रोसेसिंग नहीं होती, साइट, साउंड और टेस्ट आ गया। और ये कितना लास्ट करती है, टू सेकेंड या वन एंड हाफ सेकेंड। फिर है शॉर्ट टर्म मेमोरी। अब इसमें हमें सिलेक्टिव अटेंशन की ज़रूरत है। उसके बाद जो है इन्फो जो है स्टोर होती है एट the basis of, मतलब जो हम साउंड इमेजेस सुनते हैं उसकी बेसिस पे इसमें इंफॉर्मेशन जो है वो स्टोर होती है। उसके बाद जो है हमारी next type is long term memory. Long term memory अब इसमें मीनिंगफुल और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होती है, परमानेंट मेमोरी होती है और लिमिटलेस स्टोरेज या कैपेसिटी इसमें होती है, लाइफ लॉन्ग जो है वो कंटिन्यू करती है। अब नेक्स्ट हम आगे फर्दर उसकी टाइप्स देखें। लॉन्ग टर्म मेमोरी की तो हमने पढ़ी थी कि उसमें भी आगे ये टाइप्स हैं, इम्प्लिसिट और उसके अलावा सीमेंटिंग और एपिसोडिक। वन बाय वन को देख लेते हैं। इम्प्लिसिट या प्रोसीजरल मेमोरी भी इसको कहते हैं। अब ये जो है ये वो मेमोरी जो रिस्पॉन्सेज देने में जो है वो यूज़ होती है, जैसे कि हमने कैसे डाइसेक्ट करना है, ये एनजी ट्यूब कैसे पास करनी है, ये वो वाली मेमोरी है। उसके बाद जो है सीमेंटिक, अब इसमें जो है हमारी जनरल और स्पेसिफिक नॉलेज आ जाती है, जैसे कि पानी जो है सौ डिग्री पे बॉयल होता है पाकिस्तान एशिया में, हार्ट जो है लेफ्ट साइड पे। और एपिसोडिक में आगे पर्सनल इवेंट, जैसे कि हमारा फर्स्ट डे कॉलेज, हमारी बर्थडे, हमारे पेशेंट्स का क्लिनिकल स्टेट वगैरह। इन्फॉर्मेशन जो है वो इस बेस पे स्टोर होती है, मीनिंग की बेस पे। और उसके बाद हिप्पोकैम्पस इंपॉर्टेंट पार्ट होता है जो स्टोर करता है। तीन कैटेगरीज होती हैं लॉन्ग टर्म मेमोरी की, procedural, semantic and episodic. Next one is rehearsal. अब इसमें जो है हम जो भी चीज़ें इन्फॉर्मेशन उसको हम बार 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 रिपीट करते हैं ताकि हम जो हैं वो हमारे माइंड में अच्छी तरह स्टोर हो जाएं। इसको हम जो रिपीट करते हैं साइलेंटली भी कर सकते हैं, लाउडली भी करते हैं, मतलब डिपेंड करता है, कुछ पर्सन साइलेंटली इसको रिवाइज़ करते हैं, कुछ पर्सन जो है वो लाउडली करते हैं। उसके बाद जो है इसमें इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि अच्छा ये एमसीक्यू लाइन है। इलेबरेटिव रिहर्सल क्या होती है? एक्टिव प्रोसेस होता है जिसमें हम क्या, इसमें हम मटेरियल ऑर्गेनाइजेशन करते हैं और जो मीनिंगफुल इन्फॉर्मेशन होती है उसकी बार बार रिहर्सल करने को हम इलेबरेटिव रिहर्सल कहते हैं। ये एमसीक्यू था। उसके बाद ये वाला वो देख लें फ्लो चार्ट। इनकमिंग इन्फॉर्मेशन आई, सेंसरी मेमोरी में चली गई, शॉर्ट टर्म के लिए स्टोरी इतनी काम की नहीं थी वो फॉरगेट हो गई। उसके बाद वर्किंग मेमोरी में गई, जो काम की नहीं थी वो फॉरगेट हो गई, जो काम की थी वो रिहर्स की और इनकोड हो गई, आगे जो है लॉन्ग टर्म में चली गई। ये थी टाइप्स ऑफ मेमोरी। नेक्स्ट इंशाल्लाह हम नेक्स्ट पार्ट में करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।